तो चलिए आज के वीडियो में हम जानेंगे ledger कैसे क्रिएट करेंगे, item कैसे बनाएंगे और unit कैसे क्रिएट करेंगे। पिछले वीडियो में हमने जाना था कि TallyPrime में कंपनी कैसे बनाना है। तो अगर आप पूरा प्लेलिस्ट देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जा करके प्लेलिस्ट ज्वाइन कर सकते हैं या हमारे चैनल में जा करके देख सकते हैं। आप स्टेप बाय स्टेप पूरा tally सीख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या हुआ, क्रिएट का ऑप्शन है तो यहाँ पर जाऊँगा, क्रिएट में जैसे इंटर करूँगा, हमारे पास इतना भी ledger क्रिएट करना है, ग्रुप क्रिएट करना है, करेंसी क्रिएट करना है, वाउचर क्रिएट करना, सारे चीज आपके सामने आ जाएगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, unit पहले क्रिएट करेंगे, क्योंकि अगर आप जो भी बिजनेस करते हैं अपने कंपनी में तो सबसे पहले आपको unit क्रिएट करना है। unit क्या होता है दोस्तों, जैसे आप कोई भी बिजनेस करते हैं तो आप केजी में करते हैं कि मीट्रिक टन में करते हैं, तो आपको जो जो जरूरत है उसके हिसाब से आप कर सकते हैं। तो मेरा क्या स्टील प्लांट का बिजनेस है तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, स्टील लोहे का बिजनेस है तो मैं मीट्रिक टन में ही करता हूँ, जो भी वजन करता हूँ मीट्रिक टन में। तो unit सबसे पहले क्रिएट कर लूंगा। तो यहाँ पर हम क्या नाम लिखेंगे सिंबल का, एमटी करके रखते हैं, एमटी मीट्रिक टन यहाँ पर भी छोड़ देते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर क्वांटिटी कोड, तो हम क्या करेंगे एम टी एस दबाएंगे तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर मीट्रिक टन। अगर आप केजी में करते हैं कोई भी बिजनेस तो के जी एस करेंगे तो आपके सामने के जी एस में आ जाएगा। अगर पीसेस में करते हैं तो आपके पास पीसेस में आ जाएगा। आप पैक में करते हैं पी एस सी करेंगे तो पैक करके आ जाएगा। तो आपको आप जो item सेल परचेस करते हैं उसका अगर करते हैं तो हम यहाँ पर मीट्रिक टन कर देते हैं, M T S, M T S यहाँ पर मैं डाल दिया और ओके कर दिया। अब नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस, अब ये क्या है, जैसे एक, एक मीट्रिक टन तो एक मीट्रिक टन ही लिखाएगा, 1.00 नहीं लिखाएगा, तो हम यहाँ पर जीरो ही रख और इंटर करके एक्सेप्ट करके इंटर करके फिर से यस कर देंगे, हमारा मीट्रिक टन हो गया। अब हम क्या करेंगे, दूसरा item का नेम बनाएं, जो item बनाएंगे तो सबसे पहले आपको कहाँ पर जाना है, item देख लीजिए, स्टॉक item ये हो गया। तो स्टॉक item में जाएंगे, इंटर करेंगे, नेम। अब क्या है यहाँ पर, जैसे मैं स्पंज लिख देता हूँ, स्पंज आयरन, ठीक है। यहाँ पर आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं, यहाँ पर आपका जो बिजनेस है उस हिसाब से। अब इंटर करेंगे, इसको छोड़ देंगे। अब यहाँ क्या करेंगे, अंडर प्राइमरी में रखेंगे unit. ये देखिए, अगर हम पहले unit नहीं बनाते हम यहाँ पर फंस जाते। यहाँ पर देखिए हम जो unit बनाए थे अब यहाँ पर आ रहा है। तो स्पंज को हम किससे तौलते हैं, मीट्रिक टन। तो, तो हमारे पास यहाँ पर आ रहा है एम टी आ रहा है यहाँ पर। अगर यही चीज नहीं बनाते हमारे पास तो हमको फिर बैक होके जाना पड़ता, तो हम यहाँ पर इंटर कर देंगे एम टी, हर बार वो एम टी में ही लिखा। जीएसटी नंबर एप्लीकेबल, अब यहाँ पर जाएंगे सेट जीएसटी अल्टर, तो यस कर देंगे इसको। जैसे यस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ऑन वैल्यू, ठीक है। तो हम ऑन वैल्यू रख देते हैं। यहाँ पर क्या टैक्सेबिलिटी में क्या रखेंगे, हम टैक्सेबल रख देंगे। कोई भी चीज में टैक्स, टैक्स लगता है तो आप टैक्सेबल रखिए, जिसमें टैक्स नहीं रखता तो आप नील रेटेड भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर टैक्सेबल है। तो अब यहाँ पर कितना इंटीग्रेटेड टैक्स कितना है, 18% लगता है स्पंज का जीएसटी 18%। तो यहाँ पर रख दिया, शेष को हम छोड़ दिए। अब क्या है, टाइप ऑफ सप्लाई, वो गुड्स है कि सर्विस है, पर गुड्स में रख देंगे। रेट ऑफ ड्यूटी इसको भी छोड़ देंगे। अब देखिए कोई भी ओपनिंग बैलेंस है तो ओपनिंग बैलेंस यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे आप पुराना ओपनिंग बैलेंस आपके पास इतना पड़ा हुआ पहले से स्पंज है तो आप जैसे मेरे पास जैसे पाँच मीट्रिक टन है तो पाँच यहाँ पर डाल सकता हूँ, वो ऑटोमेटिकली एम्प्टी ले लिया, यहाँ पर देख सकते हैं। अब जो रेट है वो भी डाल सकते हैं या छोड़ सकते हैं, या ऐसे करके छोड़ सकते हैं। अगर आपको ओपनिंग नहीं डालना है तो इसको आप डिलीट कर दीजिए, हटा दीजिए और इंटर करके यस कर दीजिए। हमारा स्पंज का item बन गया। दोस्तों हमको क्या करना है, ledger क्रिएट करना है। हम सेल जिससे हम किसी से सेल और परचेस करते हैं तो हमको ledger पहले करना है। हम जैसे परचेस किसी से करते हैं तो उसका ledger पहले करना है। हमारे पास एक इनवॉइस आया तो हम उसका ledger क्रिएट कैसे करेंगे, तो ledger में जाएंगे यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर SAHU Tuber, उसके बाद इंटर दबाएंगे, यहाँ पर छोड़ देंगे। अब देखिए ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है दोस्तों, tally में हमको अंडर ग्रुप को जानना जरूरी है। तो ग्रुप का इसके बाद मैं वीडियो बना दूंगा पूरा डिटेल में कि कौन सा ग्रुप किसके अंदर आता है, तो आप जरूर प्लेलिस्ट को देखिए ताकि आपको समझ आए। अंडर ग्रुप, अब देखिए यहाँ पर हम किस SAHU Tuber प्राइवेट, हम किसी से परचेस करेंगे, हम माल को परचेस करेंगे तो हम हमारे लिए वो किसके ग्रुप में रहेगा, सन्ड्री क्रेडिटर। हमेशा याद रखिए हम किसी से जो उधारी में माल परचेस करते हैं वो होता है सन्ड्री क्रेडिटर, और हम किसी को उधारी में माल बेचते हैं बाद में पैसा लेते हैं तो वो उसको आता है सन्ड्री डेटर। याद रखिए दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम सन्ड्री क्रेडिटर में गए, maintain balance bill by bill yes रख लीजिए इसको, और इसको डे वाउचर नो रख दीजिए। अगर टीडीएस लगता है तो यस करिए, नहीं तो फिर नो कर दीजिए। एड्रेस लिख दीजिए, जैसे आप फुल एड्रेस लिखिए, SAHU Tuber प्राइवेट लिमिटेड कोई भी पार्टी है जिसे हम माल परचेज कर रहे हैं उसका पूरा डिटेल जीएसटी नंबर सब चीज़ मंगा लीजिए और पूरा इसको भर लीजिए। कभी भी इसको ब्लैंक मत छोड़िए क्योंकि ये बहुत ही काम का चीज़ है। अब देखिए छत्तीसगढ़ है तो छत्तीसगढ़ पिन कोड डाल दीजिए। तो जीएसटी नंबर एकदम कंपलसरी, जीएसटी नंबर डालेंगे तभी आपका वर्क करेगा। प्रोवाइड बैंक डिटेल उसका है तो यस करके आप बैंक डिटेल भी डाल सकते हैं। तो अभी मैं इसको नो छोड़ देता हूँ, अगर यस करूँगा तो मैं दिखा देता हूँ, इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो हम इसको अभी स्केप कर लेते हैं, नो कर देते हैं। अब यहाँ पर उसका पैन नंबर जरूर डालिए, और यहाँ पर अगर कौन सा है, कंपोजिशन है कि रेगुलर है, तो जन-, जनरली हम लोग रेगुलर में काम करते हैं, जो छोटा मोटा दुकान वाले होते हैं वो कंपोजिशन में काम करते हैं, तो कंपोजिशन आप ले सकते हैं यहाँ पर भी, मैं यहाँ पर रेगुलर में ले सकता हूँ। उसका जीएसटी नंबर जरूरी है दोस्तों यहाँ पर डालना, तभी आपका कंप्लीट होगा। और यहाँ सेट अल्टर, जीएसटी नंबर अभी नहीं डालें तो ये नहीं ले रहा है। और यहाँ पर सेट अल्टर जीएसटी, आप उससे जो माल परचेज करते हैं तो उसका तो सेट अल्टर जीएसटी डाल देंगे तो क्या होगा, हर बार वो उतना ही कैलकुलेट करेगा। तो इसको आप छोड़ दीजिए, क्योंकि आपने स्पंज परचेज किया तो 18% ऑटोमेटिक ले लेगा, लेकिन उसके पास से कुछ और माल परचेज कर लिए तब भी वो 18% लेगा। तो यहाँ पर हम इसको नो कर देते हैं अभी। और ओपनिंग कुछ बैलेंस है इसका भी तो आप कर डाल दीजिए, नहीं तो इसको छोड़ दीजिए। इंटर करके हमारे पास ये क्या हो गया, परचेज, जिसके हम अब हम किसी को माल सेल करते हैं उसका ledger क्रिएट करना, हम किसी को माल सेल करते हैं, हम जो बनाते हैं हम दूसरे को माल सेल करते हैं, तो उसका हम क्या करेंगे, ए बी सी प्राइवेट लिमिटेड, ठीक, यहाँ पर डाल दिए। अब देखिए दोस्तों यहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, हम किसी से माल परचेस कर रहे थे उसको सन्ड्री क्रेडिटर डाल रहे थे, अब हम किसी को माल सेल करेंगे तो सन्ड्री डेटर, यहाँ पर सन्ड्री डेटर, और यहाँ पर सेम प्रोसेस है वही है, पूरा डिटेल डाल देंगे उसका। यहाँ पर आगे जो स्टेट है वो स्टेट डालना जरूरी है आपको, तभी कैलकुलेट करेगा। पिन कोड डाल दीजिए उसका, बैंक डिटेल है डाल दीजिए, उसका पैन नंबर है तब भी डाल दीजिए, रेगुलर है तो रेगुलर, या तो कंपोजिशन रेगुलर है तो जीएसटी नंबर भी उसका ज़रूर डालना है आपको। और इसी तरह कर करके आपको ओपनिंग कुछ है तो ओके कर लीजिए और यस कर लीजिए। ये हो गया हमारा ledger क्रिएट। तो अब हम देख लेते हैं दोस्तों ledger जो क्रिएट हुआ है, तो सबसे गेटवे ऑफ tally में आएंगे तो यहाँ अल्टर में जाएंगे तो हमारे पास आ जाएगा ledger. यहाँ पर हम दो ledger हमारे पास है, A B C private limited और ये SAHU Tuber प्राइवेट लिमिटेड, दो ledger हमारे पास बना है। कैश और प्रॉफिट लॉस का ledger पहले से बना रहता है, तो आप इसको ध्यान दीजिए। ये हो गया हमारा दो ledger. अब जैसे हम सेल परचेस करेंगे तो वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको कैसे करना है। ये हो गया। अब हम देख लेते हैं यहाँ पर अल्टर में जाएंगे, अब स्टॉक unit भी देख सकते हैं यहाँ पर से, और उसी तरह आप स्टॉक item भी देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए। अब दोस्तों आपको कोई भी ledger को या unit item को कुछ डिलीट करना, तो डिलीट कैसे करेंगे? सबसे पहले आपको गेटवे ऑफ tally में आना है। कोई भी चीज़ को डिलीट करने का एक प्रोसेस है अल्टर, चाहे कंपनी को डिलीट करें चाहे कुछ भी चीज़ को डिलीट, अल्टर में ज़रूर जाना आपको। अल्टर में गए, अब जैसे आपको ledger डिलीट करना तो ledger में आए, और जैसे एबीसी को हमको डिलीट करना है, इसका काम नहीं है, तो हम कीबोर्ड से क्या बटन दबाएंगे, आल्ट और डी बटन। जैसे आल्ट और डी बटन दबाएंगे तो हमके हमारे पास डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप आल्ट और डी बटन दबाएंगे तो आपके सामने ये ledger को डिलीट करने का आ गया, तो यहाँ यस कर देंगे तो ये आपका ledger डिलीट हो गया। इसी तरह दूसरा लिए आप कुछ स्टॉक item को डिलीट करना चाहते हैं पहले से, अगर उसमें एंट्री नहीं है तभी डिलीट करिए, अदरवाइज डिलीट मत करिए। एंट्री हो गया है तो डिलीट नहीं करना आपको। तो आल्ट और डी बटन दबाएंगे तो ये भी डिलीट कर सकते हैं इसको। इसी तरह आप क्या है unit item को भी डिलीट कर सकते हैं आप। तो जैसे मैं ये खोला और आल्ट और डी बटन दबाया और यहाँ पर यस कर दिया, डिलीट हो गया। तो ये प्रोसेस है। तो चलिए दोस्तों, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो please like subscribe and share जरूर करें।